हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों, मासिक शिवरात्रि के दिन जो भी व्यक्ति यह छोटा सा उपाय कर लेता है उसकी सभी मनोकामना पूरी होती है। घर में सुख समृद्धि, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है, व्यापार में वृद्धि होती है, घर की जो भी समस्याएं हैं, परेशानियां हैं वो दूर होते हैं। दर्शकों, जो भी हम आपको उपाय बताते हैं पूजनीय पंडित जी की कथा सुनकर, समझकर और करके समझाने का प्रयास करती हूँ। इसलिए जो भी भाई बहन अभी तक Roj kya karu को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब आप जरूर करें ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हो हम सबसे पहले आपके पास पहुंचा सके। दर्शकों, कर्ज से मुक्ति के लिए, व्यापार में वृद्धि के लिए, धन संपदा के लिए, पैसे घर में आते हैं, पैसे रुकते नहीं हैं, तो आप इस अचूक से उपाय को जरूर करिएगा। दर्शकों, हर महीने आपकी मासिक शिवरात्रि पड़ती है। मासिक शिवरात्रि के दिन प्रदोष काल में जो व्यक्ति पांच दीपक पांच स्थानों पे प्रज्वलित करते हैं उनके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। पहला दीपक आपको लगाना है अपने घर के मुख्य द्वार पे। घर के मुख्य द्वार पे प्रदोष काल में आप एक घी का दिया लगाइएगा। सबसे पहले आप समझ लीजिएगा कि प्रदोष काल का समय कब होता है। जब सूर्यास्त होते हैं उनके 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का जो समय होता है आपका प्रदोष काल कहलाता है। दूसरा दीपक दर्शकों आपको लगाना है बेलपत्र के वृक्ष के नीचे। तीसरा दीपक आपको लगाना है या तो आंवले का वृक्ष मिल जाए या शमी का वृक्ष मिल जाए, इन दोनों वृक्षों में से किसी भी वृक्ष के नीचे आप लगा दीजिएगा। चौथा दीपक आपको लगाना है भगवान शंकर जी के मंदिर में। जो भी व्यक्ति चार दीपक, मासिक शिवरात्रि हो या प्रदोष हो या सोमवार हो या शुक्रवार हो, एकादशी तिथि हो, यदि चार दीपक चार स्थानों पे लगाते हैं तो उनकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। घर में सुख समृद्धि, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। पूजनीय पंडित जी कहते हैं कभी भी धन संपदा की कोई कमी नहीं होगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।